हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Civil Mantraa में। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि हम सॉइल मैकेनिक्स का नया सीरीज स्टार्ट किए हैं। इसमें हम एक बाई एक करके छोटे-छोटे video में आपको पूरी सॉइल मैकेनिक्स देने की कोशिश करेंगे। दोस्तों यहाँ पर हमारा पहला चैप्टर स्टार्ट होता है सॉइल फॉर्मेशन का। तो सॉइल फॉर्मेशन हमने कई सारे video अपलोड कर चुके हैं। यहाँ पे हम आज बात कर रहे हैं लेक्चर सिक्स, सिक्स जो चैप्टर वन का एक है। जो यहाँ पे हम बात करेंगे Transportation and Deposition का, wind and other transported soil. दोस्तों हमने वाटर Transported soil हमने पिछले लेक्चर में हमने यहाँ डिस्कस कर चुका है। उसके बाद यहाँ पे हम बात करेंगे आज wind and other transported soil कौन कौन से होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें पहले Wind Transported soil की, इसको हम डिटेल में बात करते हैं। Soil like, soil like water, wind can erode, transport and deposit fine grained soil. मतलब कि दोस्तों जैसा हमने पढ़ा था पिछले में कि वाटर क्या होता है अपने साथ सॉइल को या फिर छोटे छोटे मिट्टी के कणों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाता है। उसी प्रकार हमारा क्या होता है, विंड भी क्या करता है कि छोटे छोटे पार्टिकल्स को, सॉइल को यहाँ पे इरोड करता है। इरोड मतलब दोस्तों यहाँ पे मान लीजिए सॉइल को अपने साथ लेता है और उसके बाद बात करता है ट्रांसपोर्ट, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाता है, एंड डिपॉजिट मतलब कि वहाँ पर जाकर उसको डिपोजिशन उसका हो जाता है फाइन ग्रेन सॉइल का। दोस्तों ध्यान दीजिए किसका, फाइन ग्रेन सॉइल का। तो यहाँ पे दोस्तों मतलब कि सॉइल में भी ये प्रॉपर्टी होती है। The soil that have been transported and deposited by wind are called aeolian deposits. दोस्तों आप ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ पे ए से एओलियन, ए से एयर, मतलब एयर किससे रिलेटेड है, विंड से। तो आप इसको आसानी से याद कर सकते हैं कि मतलब कि जो सॉइल द्वारा या सॉरी जो विंड द्वारा सॉइल ले जाया जाता है, ट्रांसपोर्ट किया जाता है और एक स्थान दूसरे स्थान पर ले जाया जाता है और जमा जम जाता है या फिर कहीं जा करके उसका डिपोजिशन हो जाता है, तो उसको हम बोलते हैं एओलियन सॉइल। तो एओलियन किससे बना, एयर से, और एयर को हम किसको बोलते हैं, विंड को। तो यहाँ पे दोस्तों आप इसको इस प्रकार से समझ सकते हैं। ड्यून्स मतलब इसको हम बोलते हैं दोस्तों टीला, क्या बोलते हैं, टीला। टीला मतलब dunes are formed due to accumulation या फिर collection of such wind deposition. दोस्तों एक्युमुलेशन होता है कलेक्शन, किसी चीज़ का कलेक्शन मतलब संग्रह होना। जब इसी तरह जैसे हवा उड़ा के लाता है सॉइल को, अगर वहीं पे ज़्यादा सा मात्रा में हमारे पास सॉइल डिपोजिशन हो गया विंड के द्वारा, तो इसको हम बोलते हैं क्या, टीला बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं ड्यून्स। तो यहाँ पे दोस्तों ये चीज़ आता है। उसी में आता है दोस्तों हमारा Loess भी आता है, उसका एक पार्ट्स है विंड डिपॉजिट्स का। इसमें क्या होता है इसको डिटेल में बात करते हैं। तो Loess मतलब कि loess is a silt deposit made by wind. अब ये क्या है, ये भी हवा द्वारा बनाया जाता है। हमारा जो Loess है, Loess ये किसका है, सिल्ट डिपॉजिट है, ध्यान दीजिएगा सिल्ट यहाँ पे जमती है, वहाँ पे सॉइल जमते थे फाइन ग्रेन, यहाँ पे क्या हो जाता है सिल्ट। अगर हवा द्वारा सिल्ट आके जम रहा है, डिपॉजिट हो रहा है, तो उसको हम बोलते हैं loess. This deposits have low density, मतलब इनकी जो डेंसिटी होती है, इनका भार क्या होता है, एक वॉल्यूम के, अगर एक कंस्टेंट वॉल्यूम के अकॉर्डिंग इनके वेट की बात करें तो लो डेंसिटी होती है, मतलब कि भार कम होता है। स्लाइड सीमेंटेशन, इसमें थोड़ा सा जमने की प्रवृत्ति होती है, मतलब कि जमने में इसमें जमाव की प्रवृत्ति होती है, मतलब कि किसी को जोड़ भी सकती है। हाईली कंप्रेसिबल, इसको हमने बात किया दोस्तों, हाईली कंप्रेसिबल मतलब जिनमें अधिक से अधिक वॉल्यूम चेंज होता है और इसमें बेयरिंग कैपेसिटी कम होती है। यहाँ पे देख सकते हैं। And poor, poor bearing capacity when wet, जब ये गीली हो जाती है, इसमें अगर थोड़ी सी मात्रा में पानी आता है तो इनकी बेयरिंग कैपेसिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। इनकी लोड धारण क्षमता, फिर कहें किसी भार को धारण धारण करने की क्षमता कम होती है। तो यहाँ पे आप ध्यान दे सकते हैं जब भी ये गीली होती हैं। The cementing is due to the presence of deposits of calcium carbonate. मतलब दोस्तों यहाँ पे जब हमने बताया कि यहाँ पे थोड़ा सा सीमेंटेशन प्रॉपर्टी आती है, तो किस लिए आती है, यहाँ पे बात किया जा रहा है क्योंकि इसमें क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट प्रेजेंट होता है। और ये कैल्शियम कार्बोनेट आता क्या से है, decayed vegetable matter derived from decayed vegetable, मतलब जो वनस्पतिक यहाँ पे सड़े हुए गले हुए पदार्थ होते हैं उनसे यहाँ पे हमको कैल्शियम कार्बोनेट मिलता है। जब यहाँ पे दोस्तों आगे बात हो रही है when partially saturated, जब ये सॉइल क्या होती है, इसमें थोड़ी सी पानी की मात्रा आ जाती है। पार्शियली दोस्तों हम बात करेंगे आगे पार्शियली सैचुरेशन क्या होता है, सैचुरेशन सॉइल क्या होती है, सैचुरेटेड सॉइल क्या, सैचुरेटेड सॉइल क्या होती है, वो सारी बात आगे बात करेंगे। तो loess undergoes reduction in volume क्या होता है, जो Loess क्या है दोस्तों, सिल्ट डिपॉजिट है, आप ध्यान दीजिएगा, इसमें क्या होता है, वॉल्यूम में चेंज होता है, कमी आती है। तो यहाँ पे आगे बात की the phenomena which occurs with the increase in moisture content without any charge applied stress is termed as collapse compression. जब यहाँ पे कोई भी स्ट्रेस जो उस पर स्ट्रेस को अप्लाई नहीं कर रहे हैं तो उसमें जो मॉइस्चर कंटेंट के साथ, मॉइस्चर को बढ़ाने के साथ जो भी फिनोमिना है, जो गुण है जो उसमें आकार होता है, घटित होता है, उसको हम बोलते हैं collapse compression. Due to the collapse of soil structure, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, सॉइल उस पर क्या होता है, कोलैप्स कर जाता है या फिर उसको ढह जाता है, ये भी मान सकते हैं। Soils having susceptibility to collapse are called collapsible soil और मेटास्टेबल सॉइल। यहाँ पे बात कर सकते हैं। इसमें क्या होता है, ये कोलैप्स बहुत संवेदनशील सॉइल होती है। अब यहाँ पे क्या होता है, कोलैप्स कर जाती है, तो इसके लिए इसको हम यहाँ बोलते हैं कोलैप्सिबल सॉइल भी बोलते हैं, और या फिर यहाँ बात करें और मेटास्टेबल सॉइल, मतलब कि ये अस्थिर होती है, कम स्थिर सॉइल इसको हम बोल सकते हैं। अगर हम आगे बात करें दोस्तों, यहाँ पे Glacial Deposits आता है हमारा नेक्स्ट में। अगर हम इसकी बात करें तो glacial, glacier are large masses of ice formed. अब यहाँ पे क्या है, ice formed by the compaction of snow. जब हमारा स्नो मतलब कि बर्फ कंपैक्शन के द्वारा किसी बड़े आकार में चेंज हो जाता है तो उसको हम बोलते हैं क्या, ग्लेशियर। छोटे पार्टिकल में तो स्नो, और वही कंपैक्टेड हो गया, उसके द्वारा बड़े बड़ा रूप ले लिया तो उसको हम बोलते हैं glacier. A glacier moves extremely slow but deform and scour the surface and the bed rock over the which it passes. दोस्तों क्या होता है, ग्लेशियर क्या होता है, धीरे धीरे अगर पिघलता है फिर धीरे धीरे यहाँ पे स्लो करता है, डिफॉर्म होता है, तो क्या होगा, जिस सॉइल से वो रगड़ता हुआ जाएगा तो वहाँ की सॉइल को क्या करेगा, वो उखाड़ देगा और क्या करेगा, अपने साथ ये ले लेगा। और the melting of the glacier, अब जब ये वो ग्लेशियर पिघलेगा तो जो सॉइल है उसके साथ वो क्या करेगा, डिपॉजिट्स हो जाएंगे। तो deposition of the all the materials and such deposits are is referred to as till.
अब ये क्या होगा, जो इसके साथ मटेरियल आएंगे वो वहाँ पे जाके जम जाएंगे। तो यही चीज़ यहाँ पे Glacial Deposits में होता है। तो यहाँ पे जो डिपोजिशन होता है उसको हम बोलते हैं till. Drift is general term, यह एक टर्म है drift is general termed used for the deposit made by glacier directly और इनडायरेक्टली। कोई भी अगर डिपोजिशन होता है ग्लेशियर द्वारा, चाहे डायरेक्ट हो चाहे इनडायरेक्टली हो, तो उसको हम किस नाम से जानते हैं, ड्रिफ्ट के नाम से भी जानते हैं। इसको ध्यान दीजिएगा। The particles found in the glacial deposits are generally angular. कैसे पार्टिकल्स होते हैं दोस्तों, एंगुलर पार्टिकल होते हैं, राउंडेड नहीं होते, in contrast to the more rounded particles. तो अधिकतर यहाँ पे हमको एंगुलर पार्टिकल मिलेंगे, मतलब कि ऐसे राउंड में नहीं मिलेंगे, कुछ इस तरह का तरह से होंगे, ऐसे राउंड में या फिर एंगुलर में ये सारी चीज़ें होंगी। तो ये हमारे Glacial Deposits यहाँ पे होता है। अगर हम आगे बात करें Gravity Deposits क्या होता है, तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, आराम से समझ भी सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे दिया गया है gravity can transport material for sight distance. अब क्या Gravity द्वारा भी हमारा जो मटेरियल है या फिर कोई सॉइल है वो थोड़ी दूर तक यहाँ पे साइड डिस्टेंस तक यहाँ पे जा सकती है। वही चीज़ यहाँ बोला जा रहा है। Gravity deposits are termed as colluvial soil और टॉलस। क्या बोलते हैं इसको, कोलोवियल सॉइल बोलते हैं या फिर इसको बोलते हैं टॉलस। तो ये ध्यान चीज दीजिएगा, जो हमारे सॉइल Gravity डिपॉजिट से बनते हैं। Which soil are found to in mountain valley and formed by the gravity force. अब ये सॉइल क्या है, किसको बोलते हैं, ये भी ध्यान दीजिएगा, ये भी बोल सकते हैं, आसानी से समझ सकते हैं। जो हमारे सॉइल माउंटेन पर, माउंटेन या घाटियों पर मिलते हैं, जो Gravity द्वारा यहाँ पे Gravity बल द्वारा, गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा यहाँ पर जमे हुए होते हैं, उसको हम बोलते हैं यहाँ पे कोलोवियल सॉइल और talus. On slopy mountain due to the moisture variation sediments start and creeping down. अब स्लोपी पर्वत में क्या होता है, जो ढालूदार पर्वत होते हैं वहाँ पे मॉइस्चर का मतलब कि टेम्परेचर का वेरिएशन होता है, तापमान कम ज़्यादा होता है, तो वहाँ पे जो सेडिमेंट्स होते हैं, जैसे हमने आपको विदरिंग बताया था, तो वहाँ पे विदरिंग होती है, तो जो सेडिमेंट्स मतलब जो उसके छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं वो क्या होता है, धीरे धीरे यहाँ पे नीचे आने लगते हैं। तो also due to due to swellings and shrinkage landslide may occur which may result into deposits in the valley. अब यहाँ पे देखिए दोस्तों बात की गई also due to swelling and shrinkage landslide. अब यहाँ पे क्या होगा, स्वेलिंग होती है, मतलब कि वैल्यू में जब एक्सपेंशन होता है, आयतन में प्रसार होता है, तो उसको हम स्वेलिंग बोलते हैं, और श्रिंकेज जब कमी होती है तो उसको बोलते हैं हम क्या, श्रिंकेज बोलते हैं। तो यहाँ पे स्लाइड लैंड स्लाइड भी होने की संभावना होती है। आप देखते होंगे माउंटेन्स में लैंड स्लाइड भी होता है, उसको बोलते हैं भूस्खलन। तो यहाँ पे होती है, जिसके कारण क्या होता है, यहाँ पे भी जो घाटियों में क्या होता है, हमारा डिपॉजिट्स बनता है, मतलब कि वहाँ पे सॉइल जम जाता है। तो ये सारी चीज़ें किसके कारण होती हैं, Gravity डिपॉजिट के कारण होती हैं। अब मान लीजिए यहाँ पे कोई पर्वत है, अब यहाँ पे इसका पार्ट इतना टूट गया, तो ये भी Gravity के द्वारा तो नीचे आ रहा है, उसको कोई बार फोर्स तो लग नहीं रहा, केवल Gravity फोर्स लग रहा है, तो इसको हम यहाँ पे Gravity डिपॉजिट ही बोलेंगे। This soil consist of irregular particle of varying size. इसमें क्या होता है, कोई अनियमित आकार के बहुत सारे पार्टिकल्स होंगे, अलग अलग आकार के, ये नहीं कि सब एक ही एक ही साइज के हों, नहीं, कोई छोटे कुछ बड़े, कुछ अलग अलग प्रकार के, कुछ गोले होंगे, कुछ इस प्रकार के होंगे, तो अलग अलग इरेगुलर पार्टिकल होंगे और अलग अलग साइज के होंगे। तो दोस्तों यहाँ पे बताना चाहता है, और ये हमको Gravity डिपॉजिट होता है। अगर ध्यान देने वाली बात है तो इसको हम बोलते हैं क्या, कोलोवियल सॉइल या फिर टेलस बोलते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान दीजिएगा।
अब आता है हमारा Swamp and Marsh Deposits. दोस्तों इसका नाम आप बहुत कम सुने होंगे, अधिकतर बुक्स में इसको रिफर नहीं किया जाता, लेकिन हमने यहाँ पे आपको दिखाया है विद फिगर के साथ, आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश की है कि ताकि आप इसको आसानी से समझ पाएँ। इन वाटर स्टैग्नेट एरियाज, अब यहाँ पे स्टैग्नेट मतलब कि यहाँ पे बात कर सकते हैं स्टे, मतलब जहाँ पे वाटर रुका होता है यहाँ पे आप बात कर सकते हैं। वेयर द वाटर टेबल मतलब कि यहाँ पे जलस्तर is fluctuating and vegetational growth is possible. अब दोस्तों यहाँ पे कुछ सारी चीज़ें समझना है, जैसे यहाँ पे बाला बोला गया वाटर स्टैग्नेट एरिया मतलब कि यहाँ पे जहाँ पे वाटर फिल हो, ये भी मान सकते हैं जहाँ पे वाटर भरा होता है और वहाँ पे उसका फ्लक्चुएशन मतलब कि जैसे उसमें लहरें बनती हों, क्या बनती हों, लहरी बन लहर बनती हो, तो उसके हम बोल सकते हैं वाटर टेबल, जहाँ उसका वाटर टेबल फ्लक्चुएट करता हो और वहाँ पे वेजिटेशनल ग्रोथ मतलब कि वहाँ कुछ वनस्पतियाँ वनस्पतियाँ यहाँ पे पॉसिबल हो, वनस्पतिक जीवन वहाँ पे पॉसिबल हो, क्योंकि अधिकतर जल में क्या होता है वनस्पति जल्दी नहीं मिल पाती, तो वहाँ पे बोला जा रहा है vegetational growth is possible. The swamp and marsh deposits develop, वहाँ पे क्या होता है Swamp and Marsh Deposits वहाँ पे मिलता है, तो आप इसको समझ सकते हैं, दलदल डिपॉजिट में बोल सकते हैं जो जहाँ पे दलदल होता है। These soil are soft, high in organic content content and unpleasant odour. दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं कि इस प्लेस को देख ही रहे हैं कि ये कहाँ पे हो सकता है, तो इसी चीज़ बोला गया कि ये सॉफ्ट क्या होते हैं, बिल्कुल सॉफ्ट होते हैं, very soft and high in organic content, मतलब कि इसमें जो वनस्पतियों की मात्रा होती है, जो कार्बनिक पदार्थ होते हैं, उस उनकी मात्रा यहाँ पे ज़्यादा होती है। और अनप्लेजेंट ऑर्डर मतलब कि दोस्तों यहाँ पे जो महक आती है वो थोड़ी सी बदबू बोल सकते हैं इसको, बदबूदार यहाँ पे होता है। यहाँ पे accumulation of partially or fully decomposed aquatic plants in swamp and marsh is termed as muck or peat. अब यहाँ देखिए एक्युमुलेशन मतलब जो संग्रह होता है किसका, पार्शियली और फुली डिकम्पोज एक्वेटिक प्लांट। अब यहाँ पे कौन से प्लांट आएंगे, एक्वेटिक प्लांट आएंगे, कौन से जलीय पौधे इसको बोलते हैं। तो कुछ जलीय पौधे पूरी तरह से क्षय हो जाएंगे, पूरी तरह सड़ गए होंगे, कुछ थोड़ा सा सड़ रहे होंगे। तो जब ये इनको, जब ये सड़ते हैं इन Swamp and Marsh, मतलब कि जो बात की यहाँ पे इसको बोलते हैं Swamp and Marsh डिपॉजिट में, तो इस चीज़ को बोलते हैं किसको, यहाँ पे जो सॉइल होते हैं जो सड़ रहे हैं, आप देखेंगे जो ये चीज़ है यहाँ पे जो सड़ सड़ रहे हैं इसको बोलते हैं मक बोलते हैं और पीट बोलते हैं, ये चीज़ बोलते हैं मक और पीट। अब यहाँ बात आती है muck soil is light in weight, highly compressible, so this is not suitable for construction purpose. यहाँ पे जो सही, सही है दोस्तों, ये इसका वेट क्या होगा, कम होगा। आप इसको अभी हाथ उठाए होंगे दलदल चीज़ों को, अब तालाब के बगल गए होंगे जो काई होती है उसको भी उठाए होंगे, तो यहाँ पे क्या होता है लाइट इन वेट होता है, हल्का होता है, हाई कंप्रेसिबल, अगर इसको दबाएंगे तो यहाँ पे दब भी जाएगा। So this is not suitable for construction purpose, इसलिए हम इसको अपने कंस्ट्रक्शन पर्पज में या फिर किसी निर्माण में इसका यूज नहीं करते हैं। अगर हम बात करें दोस्तों, यहाँ पे आप फिगर देख रहे होंगे, अब मान लीजिए यहाँ पे इसका जलस्तर आज यहाँ तक है, तो यहाँ का दोस्तों सॉइल क्या हो गया, सड़ के यहाँ पे जो इसकी बगल की बार्क है, छाल है, वो सड़ करके यहाँ आ गई, नीचे गिर गई। लेकिन जब यहाँ पे वाटर मान लीजिए यहाँ तक आया तो ये भी सड़ जाएगा, फिर नीचे गया, तो इस प्रकार क्या होगा, यहाँ का जो वाटर, यहाँ पे सॉइल जो यहाँ पे इसकी छालें हैं, जो इसका ऊपरी परत है, वो क्या होगा, सड़क इसी में आता रहेगा। तो कुल मिलाकर कुछ इस प्रकार के यहाँ पे सॉइल यहाँ पे डिफार्म सॉरी यहाँ पे डिपॉजिट्स होंगे। इसी को हम यहाँ बोलते हैं Swamp and Marsh Deposit. तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये video अच्छा लगा होगा। यदि आपको video पसंद आ रहा है जरूर इसको अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। दोस्तों बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।